नमस्कार सभी छात्रों का अपने चैनल teacher track classese पर स्वागत है। चलिए आज हम कक्षा 10 पाठ 6 हिंदी काव्य का, जो कि हिमालय से शीर्षक है, जो कि महादेवी प्रसाद महादेवी वर्मा जी सॉरी महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित है। तो ये गेय पद के माध्यम से मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चीर महान है चीर महान हो, हो चीर महान है चीर महान हो, हो यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत है भाल, ओ यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत है भाल, बरसा जाती है रंगीन हास रंगीन हास, सेली बनता है इंद्रधनुषी, सेली बनता इंद्रधनुष हो हे चीर महान हे चीर महान, यह स्वर्ण रश्मि छूत श्वेत भाल, वर्षा जाती रंगीन हास, सेली बनता है इंद्रधनुषी, परिमल मल जाता बतास हो पर रागहीन तू ही मनिधान, पर रागहीन तू ही मनिधन, हे चीर महान हे चीर महान, चीर महान हे चीर महान, हे चीर महान यानी हिमालय, इसमें हिमालय की तो बात कर लेते हैं संदर्भ पहले। प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्यपुस्तक हिंदी भाषा के हिमालय नामक शीर्षक शीर्षक से ली गई है, जिसकी कवयित्री या जिसके कवि भी कह सकते हैं, जिसके कवि महादेवी वर्मा जी हैं। प्रसंग इसमें क्या रहेगा, हिमालय की महानता तथा वैराग्य का वर्णन किया गया है। यानी हिमालय की जो ऊंचाई है आप लोग जानते हैं 8850 मीटर है, जो कि ये वर्तमान का है। और इसकी जो भाषा है, भाषा खड़ी बोली है, खड़ी बोली। और जो छंद है वो छंद है आपका अतुकांत शब्द है। और गुण क्या सा आपका है, माधुर्य है। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके अर्थ के। हिमालय, हिमालय का शब्द सबसे पहला अर्थ क्या होता है, हिम प्लस आलय यानी बर्फ का घर, यानी यह आपका एक प्रकार से वृद्धि संधि भी हो जाता है। कैसे हो जाता है, क्योंकि हिम प्लस आलय, ये हिम प्लस आलय से बना हुआ है और हिम अ प्लस आ बराबर क्या हो जाता है? आ हो जाता है। तो यहाँ कहने का मतलब अ प्लस आ बराबर भी आ होता है और आ प्लस आ बराबर भी क्या होता है? आ होता है। यानी अ प्लस अ के संयोग में भी आ होता है और आ प्लस अ के संयोग में भी क्या होता है? आ ही होता है। कहने का मतलब यह वृद्धि संधि है। वृद्धि संधि, सॉरी, वृद्धि संधि कहाँ, ये दीर्घ संधि बोलते हैं, सॉरी। दीर्घ संधि का सूत्र होता है अकः सवर्णे दीर्घ है। ये आप जब आप आपके सिलेबस में हैं, मैं आपको ये बिल्कुल विधिवत बताऊंगा। तो हिमालय, हिमालय का मतलब होता है बर्फ का घर, हिम प्लस आलय। यह हिमालय से, हिमालय की महानता एवं उसकी वैराग्य का वर्णन किया गया है। तो चलिए देखते हैं एक एक का अर्थ। हे चीर महान, यानी हे हिमालय, हे हिमालय, हिमालय को संबोधित किया गया है। हे हिमालय, चीर माने अनंत काल तक रहने वाला, महान यानी अनंत काल तक रहने वाला हिमालय क्या है? महान है। देखो हे चीर महान यानी हे अनंत काल तक निवास करने वाला वो क्या है? हिमालय महान है। यानी अनंत काल तक निवास करने वाला हिमालय महान है। यह स्वर्ण रश्मि, स्वर्ण मतलब होता है सुनहली किरणें, रश्मि माने क्या होते हैं? किरणें। छू माने स्पर्श कर जाते हैं, श्वेत माने सफेद, भाल माने होता है मस्तक को न। वर्षा जाती, वर्षा कर जाती है रंगीन रूपी हास, यहाँ पर हम रूपक अलंकार भी कह सकते हैं। यानी इसका कहने का मतलब ये हो, ये होता है, इसका कहने का मतलब ये होता है कि यह स्वर्ण रश्मि यानी सूर्य के सुनहली किरणों, सूर्य की सुनहली किरणें श्वेत भाल यानी हिमालय की श्वेत भाल यानी हिमालय की श्वेत मस्तक पर स्पर्श कर जाती है, जिसके कारण, जिसके कारण रंगीन, रंगीन रूपी हंसी की वर्षा हो जाती है। यानी जब सूर्य उदित होता है तो उसके जो सुनहरे जो किरण, किरण होते हैं उस क्या होता है हिमालय की चोटी पर, यानी हिमालय क्या है बर्फों से ढका, ढका हुआ है। हिमालय की जो ढकी हुई बर, जो बर्फों से ढकी हुई है, जो श्वेत रूपी, श्वेत रूपी जो भाल है उस पर रंगीन रूपी हास वर्षा कर जाती है। अर्थात मैं फिर से बता रहा हूँ कि हे चीर महान, हे अनंत काल तक वास करने वाले हिमालय, तुम क्या हो? महान हो। सूर्य की किरणें, सूर्य की सुन, सुनहरी किरणें तुम्हारे सफेद मस्तक को छू जाती है, जिससे रंगीन हंसी की, इससे रंगीन हंसी की वर्षा हो जाती है। अगले पंक्ति है, चलते हैं।
अगला है कि सेली बनता है इंद्रधनुष, यानी जब सूर्य की सुनहली किरणें, जब सूर्य की सुनहली किरणें, आपने ओस देखा होगा, ओस सुबह जब उठते हैं तो ओस देखते हैं, अगर सूर्य का जो प्रकाश है अगर इस पर इस पर पड़ता है तो यह सात रंग में विभक्त हो जाता है, अर्थात यह किसका काम करता है, प्रिज्म का काम करता है। प्रिज्म आप जानते होंगे इस आकार का होता है और जो कि इसमें प्रकाश जब गुजरता है, ऐसे प्रकाश सपोज कीजिए प्रकाश गुजर रहा है तो यह सात रंगों में क्या हो जाता है, विभक्त हो जाता है। कितने रंगों में विभक्त हो जाता है, सात रंगों में विभक्त हो जाता है। और रंग क्या है, बैनी, आह, पी, ना, ला। अब बै से बैगनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी और लाल। ये तो सबसे अधिक एंगस्ट्रॉन किसका होता है, लाल का होता है, जो कि कितना होता है, अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन होता है। और सबसे कम किसका होता है, बैगनी का होता है, जिसका कितना होता है, उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉन होता है। ये आप विज्ञान में पढ़ेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं कि जब सूर्य की किरणें, जब सूर्य की किरणें श्वेत भाल पर पड़ती है तो वह इंद्र, वह इंद्रधनुष बनता है। तो वह इंद्रधनुष हिमालय का पगड़ी के समान, शैली मतलब पगड़ी बन जाता है, यानी वह जो इंद्रधनुष होता है, इंद्रधनुष का जो चित्र बनता है वह।
ओकरे भैया बिल मशीन।
और परिमल माने होता है सुगंधित, सुगंधित मल मल, ये पुनरुक्ति, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है क्योंकि ये दोहराया गया है। तो परिमल यानी सुगंधित, बतास मतलब हवा न, सुगंधित हवा न, सुगंधित हवा उससे मल मल यानी उसे स्पर्श करके चला जाता है। पर रागहीन, पर रागे, परंतु रागहीन तुम कुछ भी नहीं बोलते हो। तुम यानी हे कृपा निधान, हे, हे सॉरी, हे हिम निधान, हे हिम के भंडार, तुम रागहीन हो, अर्थात आप कुछ भी नहीं बोलते हो। आपका, आपको सुगंधित हवा आपको स्पर्श करके चला जाता है, परंतु रागहीन, परंतु तू रागहीन रहता है। देखो, परंतु तू रागहीन ऐसे कहेंगे, परंतु हे हिमालय, हे हिम निधान, हे हिम के भंडार, तुम तू रागहीन रहता है, अर्थात तू कुछ भी नहीं बोलता है। नभ में गर्वित झुकता न शीश हो न शीश, पर अंक लिए हैं दीन छार, पर अंक लिए हैं दीन छार। हो मन गल जाता नत विश्व देख तन से लेता कुलिस भार। कितने मृदु ये कितने कठिन प्राण हैं, कठिन प्राण। ओ नभ में गर्वित झुकता न शीश पर अंक लिए दीन छार। यानी नभ में गर्वित यानी आकाश में गर्व यानी गर्व, गर्व से खड़े हुए हो, यानी हे हिमालय आप, यानी हे हिमालय तुम आकाश में गर्व से खड़े हुए हो। झुकता न शीश, तुम्हारा सिर, तुम्हारा जो सिर है वह झुकता नहीं है। परंतु, पर माने परंतु, अंक माने गोद में लिए है, परंतु हे हिमालय तुम अपने गोद में, दीन माने होता है तुच्छ, दीन माने क्या होता है तुच्छ, क्षार माने क्या होता है यहाँ पर मिट्टी, परंतु हे हिमालय तुम अपने गोद में तुच्छ मिट्टी लिए हुए हो। थोड़ा सा उसको यहाँ कर देते हैं, आगे चल जाते हैं। मन गल जाता, मन गल जाता नत विश्व देख, यानी हे हिमालय विश्व को नत माने झुका हुआ, नत माने झुका हुआ, झुका हुआ, विश्व को झुका हुआ देख करके हे हिमालय तुम्हारा मन क्या हो जाता है, द्रवित हो जाता है। और तन सह लेता कुलिस भार, और तुम्हारा शरीर वज्रों से भी, कुलिस माने क्या होता है वज्र से भी कठोर भार को क्या कर लेता है, सह लेता है। यानी हे हिमालय विश्व को झुका हुआ देख करके तुम्हारा मन गल जाता है और तुम्हारा जो शरीर है वज्र से भी भारी कठोर, यानी वज्र से भी कठोर भार को भी क्या कर लेता है, सह लेता है। कितने मृदु कितने कठिन प्राण, हे हिमालय तुम कितने मृदु हो, कितने कोमल हो, और तुम्हारा प्राण भी कितना कठिन में अवस्था में है। टूटी है तेरी कभी समाधि, टूटी है तेरी कभी समाधि, झंझा लौटे सतहार हार, बह चला दृगों से किंतु नीर। सुनकर जलते कड़की कड़की है पुकार, सुख से विरक्त दुख में दुख में है समान। मेरे जीवन का आज मूक है, मेरे जीवन का आज मूक है, तेरी छाया से हो मिलापे। ओ तन तेरी साधकता छूले मन ले करुणा की थाहना, तन तेरी साधकता छूले हूँ, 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 मन ले करुणा की थाहना थाहना। उर में पावस दीर्घ में बिहान, ओ हो हे चीर महान, हे चीर महान, चीर महान, हे चीर महान, तू है बहुत महान, हे चीर महान, हे चीर महान, हिमालय की है चर्चा। टूटी है कब तेरी समाधि, यानी हे हिमालय तुम्हारी जो समाधि है, अर्थात जो साधना योग में बैठे हुए हो, तुम्हारी कब टूटी है, अर्थात तुम कभी टूटे हुए नहीं हो। टूटी है तेरी कब समाधि, तेरी कब समाधि टूटी हुई, यानी हे हिमालय तुम्हारी समाधि कब टूटी हुई है। अर्थात झंझा माने आंधी तूफान, सैकड़ों सैकड़ों आंधी तूफान आए और हार हार कर क्या हो गए, चले गए, यानी लौटे, यानी वापस चले गए। यानी हे हिमालय तुम्हारी समाधि कब टूटी है, तुम्हारी समाधि को तोड़ने के लिए सैकड़ों झंझा, झंझा माने आंधी तूफान, सैकड़ों आंधी तूफान आए और लौट कर हार हार यानी हार करके लौट कर चले गए। किंतु किंतु वह देखो यहाँ पर बह चला, बह चला दृगों से किंतु नीर, यानी हे हिमालय तुम्हारे नेत्रों से, देखो दृगों से तुम्हारे नेत्रों से, हे हिमालय तुम्हारे नेत्रों से किंतु नीर यानी आंसू बह चला जाता है। सुनते ही जल जलते कड़ की पुकार, मिट्टी के यानी सोखित यानी शुष्क मिट्टी के पुकार को, यानी मिट्टी जो सूख जाता है तो उसको किसकी आवश्यकता होती है, जल की आवश्यकता होती है न। तो सुनकर जलते यानी पृथ्वी पर उपस्थित जलते हुए कड़ की पुकार को सुनकर तुम्हारे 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 नेत्रों से तुम्हारे नेत्रों से क्या हो जाता है, जल निकल जाता है। अर्थात पृथ्वी पर जब टेम्परेचर अधिक से अधिक हो जाता है तो 8850 मीटर पर इतने हाईएस्ट पर जो हिमालय है आपका, उसमें क्या होता है, वो पृथ्वी पर क्या वो बर्फ़ जो हो कि पिघलने लगते हैं और पिघल करके कहाँ आ जाते हैं, पृथ्वी पर आ जाते हैं। ये तो ऐसा हिमालय है अपना। ये हिमालय विरासतों में से एक है, हमारी धरोहर है एक प्रकार से। सुख में विरक्त यानी हे हिमालय तुम्हें सुख से यानी तुम सुख से अलग हो, यानी तुम्हें सुख से कोई मतलब नहीं है। दुख में समान, परंतु परंतु पृथ्वी पर उपस्थित जितने भी जीव जंतु हैं, जितने भी लोग हैं, उनके दुखों में बराबर लगे रहते हो। अर्थात सुख से विरक्त यानी हे हिमालय तुम सुख से अलग हो, दुख में समान हो, यानी हे हिमालय तुम सुख से तुम सुख का भोग नहीं कर पा रहे हो, जब भी कर पा रहे हो दुख का ही भोग कर पा रहे हो।
मेरी मेरी जीवन आज मुख, महादेवी वर्मा जी कहती हैं कि मेरा जो जीवन है आज बिल्कुल शांत है। मुख मान क्या होता है? शांत। और महादेवी वर्मा जी सोच रही हैं और कह रही हैं कि मेरी जो मेरा जो जीवन है, मेरी जो जीवन है वो आज बिल्कुल शांत है और चाहता है तेरी छाया से हो मिलाप। और हे और मैं और महादेवी वर्मा जी कहती है कि मैं चाहता हूँ कि हे हिमालय तेरी छाया, तेरी गुणों से ही मेरा मिलन हो, तेरे गुणों से ही मेरा मिलन हो। अर्थात हे हिमालय तुम्हारे अंदर जो भी गुण है वो भी मेरे गुण, मेरे अंदर गुण आ जाएं। यानी महादेवी वर्मा जी कहती है कि हे हिमालय देखो मेरे जीवन का आज, मेरे जीवन, ये महादेवी वर्मा जी कहती हैं कि मेरा जो जीवन है आज बिल्कुल शांत है और यह चाहता है कि हिमालय की छाया, तेरी छाया मतलब हिमालय की छाया से मेरा मिलन हो जाए, यानी मेरा भी गुण उसी के समान हो जाए कि लोग मुझे कितनों भी गाली गलौज दें, मैं बिल्कुल आंखों से तो आंसू चल पड़े, लेकिन जो है कि उनके सेवा में तत्पर मैं लगा रहूं। तन तेरी साधकता छू ले। महादेवी वर्मा जी कहती हैं ये मेरा जो शरीर है तेरी ये साधु साधुपन को, यानी तेरी साधकता, ये तो तुम्हारी समाधि को छू ले। मन ते मन ले करुणा की थान आप, यानी जो मेरा मन है तुम्हारे करुणा की था माने क्या होता है ना, इस स्थान को नाप ले, पता कर ले। उर्मे पावस दीर्घ में बिहान, यानी उर्मे यानी हृदय में वर्षा का निवास है तुम्हारे, और नेत्र में, नेत्र में जो है कि सौंदर्य का वास है। अर्थात कहने का मतलब जो ये हिमालय है, हिमालय क्या होता है, हिमालय बहुत दयावान है। हम्म, हिमालय क्या है, बहुत दयावान है। उससे जो है कि वज्र से भी कोठर कठोर भार चला जाता है, फिर भी वह सह लेता है। और वर्षा हो, धूप हो, गर्मी हो, बरसात हो, सब सह लेता है। और जब देखता है कि विश्व, विश्व के लोग संकट में पड़ जाते हैं, तो वो अपने आप अपने नेत्रों के माध्यम से अपने बर्फ को पिघला करके वो लोगों को क्या करता है, पानी के रूप में देता है। तो ये देखिए आपका साहित्य पढ़ने वालों बच्चों का नहीं है ये, जो <clears throat> केवल उनको जो जिनके सिलेबस में केवल हिमालय पढ़ना है उन्हीं को पढ़ना है। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।